जी नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Knowledge With Harshit में। HTET के लेकर जो ग्रेस मार्क्स को लेकर आज न्यूज़पेपर में काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट आई है। चेयरमैन का जो है वो ऑफिशियल बयान भी आया है। तो चलिए क्या कुछ लिखा है न्यूज़ में हम आपको सारा कुछ बताते हैं। आप ये देख सकते हैं, जूम कर दिया है। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की ओर से आयोजित हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा के सवालों पर 600 से अधिक परीक्षार्थियों ने सवाल खड़े करते हुए ऑब्जेक्शन लगाए हैं। बोर्ड की ओर से गठित विशेषज्ञों की टीम अब इन ऑब्जेक्शनों की जांच कर रही है। यदि आप किसी परीक्षार्थी का ऑब्जेक्शन सही पाया जाता है तो उसके अनुसार ग्रेस मार्क्स दिए जा सकते हैं। पिछली बार साढ़े सात सौ से अधिक ऑब्जेक्शन आए थे। ऐसे में पिछली बार की तुलना में इस बार ऑब्जेक्शन कम आए हैं। हरियाणा बोर्ड की ओर से दो व तीन दिसंबर को तीनों लेवल टीजीटी, पीजीटी, पीआरटी की हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा करवाई थी। परीक्षा के लिए करीब ढाई लाख परीक्षार्थियों ने आवेदन किया था। बोर्ड की ओर से तीन दिन का समय देकर परीक्षार्थियों से ऑब्जेक्शन मांगे थे। करीब 600 परीक्षार्थियों ने परीक्षा के सवालों पर सवाल खड़े करते हुए ऑब्जेक्शन लगाए। अब जांच के बाद ही साफ होगा कि कितने ऑब्जेक्शन सही हैं और कितने गलत। अब चेयरमैन का बयान पढ़ते हैं। हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा का परिणाम जल्दी घोषित किया जाएगा। इस बार 600 ऑब्जेक्शन आए हैं, पिछली बार से कम है। हमारी जांच टीम ऑब्जेक्शन की जांच कर रही है। टीम की जांच के बाद ही इस संबंध में निर्णय लिया जाएगा। तो मैं आपको बता दूं कि चेयरमैन के बयान में कहीं पर भी 30 मार्क्स की ग्रेस से पूरी न्यूज़ में आप कहीं पर भी देख सकते हैं कि 30 मार्क्स की ग्रेस का जिक्र कहीं भी नहीं किया गया है। हाँ जी, कहीं भी जो बच्चों ने ज्ञापन दिया था उसका जिक्र कहीं भी जो है वो चेयरमैन ने ना अपने बयान में किया है, ना इस न्यूज़ में कहीं पर भी जिक्र है। तो ये जो है वो काफ़ी ज़्यादा सोचने की बात है कि अभी तक हरियाणा बोर्ड ने कोई भी डिसीज़न नहीं लिया है। दो दिन का जो है वो टाइम हो चुका है और अभी तक हरियाणा बोर्ड की तरफ से कोई भी क्लियरेंस नहीं मिली है और आज फ्राइडे हो चुका है और मोस्ट प्रोबेबली जो है वो मतलब कि मंडे तक जो है वो या तो आज शाम को या फिर मंडे तक जो है वो हरियाणा बोर्ड को डिसीज़न लेना ही पड़ेगा, क्योंकि उसके बाद तो जो है फिर वो लेट हो जाएगा, क्योंकि फिर तो हरियाणा बोर्ड भी रिज़ल्ट निकालने की थोड़ी सी जल्दी करेगा। लेकिन हरियाणा बोर्ड की तरफ से अभी भी कोई भी अपडेट नहीं आई है। मैं भी हरियाणा बोर्ड में अपनी तरफ से एक बार बात करके देखूंगा और जल्दी मैं आपकी उसके उसकी रिगार्डिंग में एक वीडियो लाऊंगा कि हरियाणा बोर्ड से मेरी बातचीत में क्या हुआ। तो मैं बात करूंगा ग्यारह बजे के एक बजे के आसपास, वो भी आपको वीडियो मिल जाएगी। तो लेकिन जो आज की न्यूज़ की कटिंग आई है इसमें तो कहीं पर भी आप देख सकते हैं कि थर्टी मार्क्स की ग्रेस का कहीं पर भी कोई कोई जिक्र नहीं है। तो अब देखते हैं कि हरियाणा बोर्ड आगे क्या डिसीजन लेता है। तो हर अपडेट पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।